हेलो दोस्तों, मैं मनीष और आप हैं मेरे साथ Wire Tutorial चैनल में। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हम आज 15 MCQ क्वेश्चन करेंगे। वो क्वेश्चन Electrician Theory से रहेगा, जिसमें हम चैप्टर वाइज MCQ, MCQ करने वाले हैं। ये MCQ सुरक्षा एवं स्वास्थ्य से संबंधित MCQ होगा। ये लेक्चर आज सेकेंड है, आज सेकेंड का लास्ट है। इससे पहले फर्स्ट हो चुका है। अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप PLAYLIST में जा कर के देख सकते हैं। तो चलिए हम पहला क्वेश्चन है, निम्न में किस प्रकार का सुरक्षा चिन्ह दर्शाया गया है? ये जो चित्र है ये किस प्रकार का है? पहला ऑप्शन है निषेधात्मक चिन्ह, दूसरा है सकारात्मक चिन्ह, तीसरा है सचेतक चिन्ह और डी है सूचनात्मक चिन्ह। ये जो चिन्ह है ये निषेधात्मक चिन्ह है और इसका पट्टी जो होता है ये रेड कलर का होता है और ये हमेशा वृत्त में ही दर्शाया जाता है। चलिए दूसरे क्वेश्चन पे। दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सूचनात्मक सुरक्षा चिन्ह कौन सा है? तो ऑप्शन ए ये क्या है? ये अनिवार्य चिन्ह है। और सी नंबर क्या है? निषेधात्मक चिन्ह। और इसका आंसर ही यही है, ये है सूचनात्मक सुरक्षा चिन्ह का। और डी आ जाएगा चेतावनी चिन्ह। ये जो, ये जो है ये चेतावनी चिन्ह, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, चेतावनी चिन्ह चित्र में दर्शाए गए हैं कौन सा प्रतीक खतरे की आशंका को प्रदर्शित करता है? इसमें सभी दिया गया है, ये सभी चेतावनी चिन्ह ही है। इसमें से आपको ये ढूंढना है कि इसमें से खतरे को कौन सा प्रदर्शित करता है। तो पहला, तो पहला ही इसका खतरे को प्रदर्शित करता है। बी क्या है? ये लेजर बीम को प्रदर्शित करता है। और सी है संक्षारक तत्व का। और डी है विद्युत, ये विद्युत का, विद्युत का प्रदर्शित करता है, विद्युत से, विद्युत के खतरे को। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर हो जाएगा। फोर नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित सुरक्षा चिन्हों के उदाहरणों में कौन सा अनिवार्य चिन्ह का उदाहरण है? इसमें से अनिवार्य चिन्ह का कौन सा उदाहरण है? पहला है विद्युत झटके का खतरा, बी है हैंड प्रोटेक्शन पहनना, तीसरा संक्षारक तत्व और डी है धूम्रपान निषेध। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? हैंड प्रोटेक्शन पहनना सुरक्षा चिन्हों के अंतर्गत ये आता है, ये अनिवार्य चिन्ह में भी आता है, अनिवार्य चिन्ह के अंतर्गत ये आता है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। फाइव नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सुरक्षा चिन्ह वृत्त में दर्शाया जाता है? वृत्त में जो दर्शाया जाता है वो कौन सा सुरक्षा चिन्ह दर्शाया जाता है? पहला दिया गया है चेतावनी चिन्ह, दूसरा है निषेधात्मक चिन्ह, तीसरा है सूचनात्मक चिन्ह और चौथा है अनिवार्य चिन्ह। तो चेतावनी चिन्ह हमेशा ट्रेंगल में दर्शाया जाता है और निषेधात्मक चिन्ह यही वृत्त में दर्शाया जाता है और सूचनात्मक चिन्ह हमेशा वर्ग में दर्शाया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर बी हो जाएगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, सूचनात्मक चिन्ह के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? सूचनात्मक चिन्ह के लिए कौन सा कथन जो दिया गया है उसमें ये सत्य है। तो पहला है इनकी पृष्ठभूमि नीली होती है, बी में है इनकी आकृति वृत्ताकार होती है, सी है इनकी पृष्ठभूमि हरी होती है और डी है इनकी आकृति त्रिभुजाकार होती है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, इनकी पृष्ठभूमि हरी होती है। सेवन नंबर क्वेश्चन में निम्न चिन्हों का उचित मिलान कीजिए। इसमें से आपको चित्र देख करके इसमें मिलान करना है कि कौन सा चित्र कौन से आएगा। तो इसमें आप मिलान कीजिए, इसमें से मिलान करना है कि ए, ए क्या है, ए में दर्शाया गया है, इसमें देखिए यहाँ ए का तीन दर्शाया गया है, तो तीन में क्या है पदयात्री निषेध, मतलब ये पदयात्री तो है लेकिन अब इसका हम बी चेक करेंगे। बी में क्या है, बी का दिया गया है फोर, इसमें बी का फोर दिया गया है, तो बी का फोर में क्या है प्राथमिक उपचार केंद्र, लेकिन इसमें क्या दर्शाया गया है कि प्राथमिक उपचार केंद्र, लेकिन ये प्राथमिक उपचार केंद्र है नहीं है बी का, तो ये ऑप्शन पहला हमारा गलत हो जाएगा। अब दूसरा ऑप्शन में आते हैं, बी में है ए का थ्री, तो ए, ए का थ्री तो पदयात्री निषेध है और बी का टू, बी का वन है, तो बी का वन है तो इसमें बी का हम वन देखेंगे कि ये क्या है बी का, तो ये निषेधात्मक निषेध है, तो ये भी सही है। और हम सी अब इसका चेक करेंगे, सी का फोर है, तो सी का फोर क्या हो जाएगा, सी का फोर प्राथमिक उपचार केंद्र, ये इसका क्या हो जाएगा सी का फोर प्राथमिक उपचार केंद्र, तो ये भी सही है। और डी का बोला है टू, तो डी का क्या हो जाएगा जल से आग न बुझाना, ये ये इस चित्र का ये है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। अब एट नंबर क्वेश्चन में चलते हैं, निम्न में से कौन सा चिन्ह 415 वोल्ट का खतरा को प्रदर्शित करता है? इसमें वोल्ट छूट गया है।
तो 415 वोल्ट का खतरा को कौन सा प्रदर्शित करता है? निषेध चिन्ह, सूचना चिन्ह, चेतावनी चिन्ह या अनिवार्य चिन्ह। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, सी होगा इसका आंसर, चेतावनी चिन्ह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन क्या है? चेतावनी चेतावनी चिन्हों में हरी पृष्ठभूमि प्रयुक्त की जाती है। कथन दो क्या है? निषेधात्मक चिन्हों में सफेद पृष्ठभूमि प्रयुक्त की जाती है। तो क्या है पहला का क्या है? चेतावनी चिन्हों में हरी पृष्ठभूमि बोला है, जो कि ये गलत है, इसका पहला ऑप्शन गलत है। कथन क्या है दूसरा, निषेधात्मक चिन्हों में सफेद पृष्ठभूमि प्रयुक्त सफेद पृष्ठभूमि प्रयुक्त किया जाता है, तो ये सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कथन दो सही है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। टेंथ क्वेश्चन है, कौन सा सुरक्षा चिन्ह दर्शाता है कि अमुक चीज को अवश्य किया जाना चाहिए? अमुक मतलब आवश्यक, जो हर किसी को करना चाहिए। पहला है निषेध, पहला है निषेध चिन्ह, दूसरा है अनिवार्य चिन्ह, ये चिन्ह होगा यहाँ पे, तीसरा है चेतावनी चिन्ह और चौथा है सूचना चिन्ह। तो इसका क्या हो जाएगा ऑप्शन सही? अनिवार्य चिन्ह। अनिवार्य चिन्ह में जैसे आ जाता है हेलमेट पहनना, दस्ताने, चश्मे, ये सब सुरक्षा की दृष्टि से, तो इसके लिए अनिवार्य हर व्यक्ति को पालन करना चाहिए। तो इसके लिए क्या हो जाएगा? अनिवार्य चिन्ह। इसका आंसर होगा बी। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, जहर से खतरे के लिए कौन सा चिन्ह प्रयुक्त किया जाता है? तो पहला क्या है, इसमें से आपको जहर के खतरे के लिए प्रयुक्त क्या खतरे चिन्ह प्रदर्शित करना है, देखना है। तो पहला क्या है, ये लेजर बीम का प्रतीक दिखाता है, ये लेजर से संबंधित है और ये प्राथमिक उपचार है। तो खतरे के लिए क्या सही हो जाएगा? बी। बारह नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा चित्र विकिरण से विकिरण से खतरे को दर्शाता है? विकिरण के खतरे से कौन सा चिन्ह है जो दर्शाता है? तो पहला क्या है, ये आग से भय को दर्शाता है, ए। बी क्या है, बी दिखाता है विस्फोट पदार्थ का भय से, और सी क्या है, लेजर बीम है, और डी डी का हो जाएगा विकिरण। तो यही है विकिरण को दर्शित प्रदर्शित करता है। इसका सही आंसर डी होगा।
तेरह नंबर क्वेश्चन का है, निम्न आकृति में किस प्रकार का सुरक्षा चिन्ह यहाँ दर्शाया गया है? तो इसमें से कौन, इसमें कौन सा सुरक्षा चिन्ह दर्शाया गया है? तो ट्रायंगल में हमेशा, ट्रायंगल में हमेशा चेतावनी चिन्ह दर्शाया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। चौदह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से, निम्न में से ऐसा कौन सा महत्वपूर्ण तत्व है जिसकी उपस्थिति से आग लगने की क्रिया जारी रहती है? तो इसमें पहला ऑप्शन क्या है? उष्मा, ऑक्सीजन, ईंधन या डी ये सभी है। तो ये तीनों की आवश्यकता आग को जारी रखने के लिए किया जाता है। अगर इसमें से एक भी चीज़ की कमी हो गई इन तीनों में से तो आग बुझ जाएगी। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। ये पंद्रह और लास्ट क्वेश्चन है, विद्युत तारों में लगी आग को बुझाने के लिए प्रयोग किए, प्रयोग किए जाने वाला अग्निशामक यंत्र। पहला क्या है? जलयुक्त यंत्र, जलयुक्त। दूसरा क्या है? झाग पैदा करने वाला यंत्र। तीसरा है कार्बन टेट्राक्लोराइड युक्त यंत्र और डी है जल की फुहार। तो पहला में क्या आ जाता है? इसमें ए श्रेणी का आता है। ए श्रेणी में जैसे आपका आ गया लकड़ी, कपड़ा, कागज़, तो इस ये नहीं होगा ऑप्शन। बी में क्या आ जाता है? झाग पैदा करने वाला, ये श्रेणी बी का है। तो श्रेणी बी में क्या आ जाता है? पेट्रोल, मिट्टी तेल, डीजल, तो ये भी ऑप्शन नहीं है। सी क्या है? सी है कार्बन टेट्राक्लोराइड युक्त यंत्र, इसे सी सी एल फोर कहते हैं, इसका सूत्र होता है। तो ये विद्युत से लगने वाले आग को बुझाने में इसका प्रयोग किया जाता है। ये नॉर्मली सभी प्रकार के आग में प्रयोग किया जाता है और फोर भी श्रेणी ए के अंतर्गत ही आता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.